हाई प्रेंट्स आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चानल पर सवागत है तो दोस्तों आज हम आपसे जो इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं वहां बोंजाई प्लांट हर वेराटी के किस प्रकार बनाया जाते हैं यहां बताने जा रहे क्योंकि बहुत सारे लोगों है बर्गद है बनियन है गावा है मैंगो है जामून है ऐसे जो बड़े-बड़े जो है जिनका पाउधा जमीन में लगाने के बाद में उन्हें स्पेस जगह बहुत बड़ी लगती है लेकिन आपके ख्वाइस यह है कि ऐसे पाउधों को आप गंबलों में लगा कर क्यों प्रूटिंग ले सकते हैं तो ऐसे वक्त आप ऐसे पाउधों की जो टहनिया है रेनी सीजन में इस्पीशेली बारिस के मोसम में एयर लेरिंग कीजिए वहां भी फलती वी डालिया जो लास्टियर में जिने फ्रूटिंग आया था ऐसी डालियों का आप सिलेक्शन कीजिए और ऐसी ब्रेंचेश का और आईसी ब्रेंचेश का सेलेक्शन करने के बाद में उसे एयर लेरिंग कीजिए और एर लेरिंग करने के लिए कौन-कऌन से साधन की आउश 메ता है जो रिंग निकालते है जड़े पूपने के लिए उसके साथ में शहद और दालचीनी को बारिक पीस लीजिएगा उसे लगा दीजिएगा केला केले को पीस के केले को भी आप लगा सकते तो आलू का भी इस्तमाल कर सकते आलू को बारिक कीज बनाके उसका जूस लगाके तो यह बहुत सारे रूटिंग नेचरल रूटिंग हर्मोन है इसके बावज़ अगर यह नहीं भी लगाते तो भी आपको विदाउट रूटिंग हर्मोन आपको यहां सक्षेस मिल सकता है तो इसके लिए आप सिंपल मिट्ट इस्तमाल कर सकते हैं या तो कोको पीट इस्तमाल कर सकते हैं या तो स्मैगनम मॉस जो मार्केट में अल्री आउनलाइन आप मगा सकते हैं यह तीनों में से कोई भी चीज आप इस्तमाल कर सकते हैं रूट्स फॉर्मोने के लिए तो हर ब्रैंच हर पेड का रूट पीरेड है, समय है, वह डिफरेंट है, तरसे निम्भू के लिए 30 दिन, मोसंभी के लिए 3-4 महा, चीकू के लिए 3-4 मैना, आम का 2-3 मैना, जब आप यहाँ पॉलिथीन इस्तमाल करते हैं, तो पॉलिथीन ट्रांस्परेंट होना चाहिए, जिससे इस बाजू से उस बाजू क पहार से दिखना, सुरू हो जाती उस प्रेड में, आप कट कर दीजीगा, तो दोस्तों, यहाँ जो है, इस प्रकार के जो बड़े-बड़े पॉदे, इनका फूटिंग आपको छोटे गमलों में लेने का है, तो इस प्रकार आप जब एर लेरिंग करते हैं, और उस पॉद प्लैंड बनाने के लिए, आपको में बता चुका हूँ कि गावा की रूटिंग फॉर्म होने के लिए, लग बग दो से तीन महना डिफिनिटली लग जाता है, तो आप इसको मेरे येर लेरिंग के मेरे वीडियो है, मेरे वीडियो प्लेलिस में जाएगा यूटूब के, औ और वहाँ पर एर लेरिंग बाइ सुनिल कुमार मुटकूरे डालिएगा, आपको बहुत सारे एर लेरिंग के वीडियो मिल जाएगे, और उसके बाद में एर लेरिंग के पोदों को किस प्रकार प्लन्टिंग किया जाता है, वहाँ भी मैं बता चुका हूँ, उसके बाद इन पीका का स्प्रे करते रहिए और फुटिंग आप घर में गंबलों में ले सकते हैं